आज मैंने बनाया ये इंटरनेट पर बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग और वायरल रेसिपी बट अपने स्टाइल में, जो कि है chocolate truffle planter cake. इसमें जितना ये बाहर से देखने में क्यूट लग रहा है ना, अंदर से ये उतना ही ज़्यादा यमी है। इसमें केक की लेयर्स रहेंगी और साथ में आप देख रहे हो कि Chocolate लावा की तरह ऊज़ आउट हो रही है इसमें से। ये बहुत ही ज़्यादा यमी बना था, तो ज़रूर ट्राई करिएगा इस ट्रेंडिंग रेसिपी को, मेरे स्टाइल में आपको बहुत पसंद आएगी। तो इस Planter के लिए यानी कि गमले में डालने के लिए ना सबसे पहले हमें थोड़ा सा केक चाहिए होगा, जिसके लिए हमारे पास दो ऑप्शंस हैं। या तो हम रेडीमेड केक यूज़ कर सकते हैं जो मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा आपको, या फिर आप केक को घर पर भी बना सकते हो। तो मैं आपको घर पर भी केक बनाने की एक आसान सी ऑप्शन बता रही हूँ, जिसमें केक आसानी से भी बन जाएगा और बनने में भी पाँच सात मिनट लगेंगे इस केक को। तो इसमें करना क्या है कि सबसे पहले आप अपने फेवरेट कोई भी Chocolate बिस्किट ले लो। मैंने Oreo Biscuits लिए हैं, 120 ग्राम वाला जो बड़ा वाला पैक आता है जिसमें तेरह biscuits रहते हैं। और इन biscuits को ना मैंने तोड़कर एक ग्राइंडर जार में डाल लिया है। साथ में अब हम इसमें डाल देंगे आधा cup दूध और बस इसे अभी हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है ताकि इसका एकदम स्मूथ बैटर बन जाए। तो हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। इस बैटर को अब हम एक बोल में निकाल लेंगे। आ इसके बाद ना अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच Baking Powder. अगर आपके पास Baking Powder नहीं है तो आप इसमें Eno भी डाल सकते हो, जिसके लिए आधा छोटा चम्मच आपको Eno डालना है। और हाँ, ब्लू वाला या फिर इस तरह से ये ग्रीन वाला ही डालिएगा, क्योंकि बाकी Eno में ना फ्लेवर रहते हैं तो वो यूज़ मत करिएगा। मैं इसमें Baking Powder डाल रही हूँ, तो बस Baking Powder डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो हमारा ये बैटर तैयार हो गया है। और हाँ, इसके बाद इस केक को बनाने के लिए ना मैंने यहाँ पर ये पैन लिया है। ये नॉर्मल नॉन स्टिक पैन है, आप कोई सा भी पैन ले सकते हो। बस सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि थोड़े से मोटे तले का हो, यानी कि थोड़ा सा भारी सा पैन हो, ताकि जब केक बने इसमें तो वो जले नहीं। तो बस इस पैन को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। और मैंने इसमें ये नॉन स्टिक पैन लिया है, इसलिए मैं इसमें कोई बटर पेपर नहीं लगा रही हूँ, बट अगर आप नॉर्मल वाला पैन ले रहे हो तो इसमें थोड़ा बटर पेपर लगा के उसको भी ग्रीस कर लीजिएगा। तो बस पैन तैयार है, अब हम इसमें अपना ये बैटर डाल देंगे। आ इसके बाद इसे थोड़ा सा टैप करने के बाद अब इस केक को हम पकने के लिए रखेंगे, जिसके लिए ना गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और डायरेक्टली ही हम अपना ये पैन इसके ऊपर रख देंगे, अगर आपने भारी वाला यानी कि मोटे तले वाला पैन यूज़ किया है। और इसको ऊपर से ढक देंगे। अगर ढक्कन में कोई भी इस तरह से होल वगैरह है तो इसको भी अच्छे से कवर कर देंगे और इस तरह से बिल्कुल लो फ्लेम के ऊपर रखा रहने देंगे इसे। पाँच से सात मिनट में आपका ये जो केक है ना ये अच्छे से पक जाएगा। बट हाँ, अगर आपका पैन मोटे तले का नहीं है या आपको नहीं पता कि ये मोटे तले का है या नहीं, तब आप कोई रिस्क मत लीजिएगा। तो उस केस में आप क्या करिए कि बस एक लोहे का तवा लीजिए, नॉर्मल जिस पे हम रूटीन में रोटी बनाते हैं। इस तवे को पहले अच्छे से गर्म हो जाने दीजिए और जब तवा आपका पूरा अच्छे से गर्म हो जाए, इसके ऊपर अच्छे से हीट आनी शुरू हो जाए, तब हम इसके ऊपर अपना ये पैन रख देंगे। फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और उसी तरह से ही इसे अच्छे से कवर करके रखना है। और अब डबल लेयर होने की वजह से आपका केक जलेगा नहीं, लो फ्लेम के ऊपर ही इसे पकने देंगे। इस केस में भी आपको मैक्सिमम दस बारह मिनट लगेंगे और आपका ये केक बन जाएगा। तो आपको जैसे भी इसको बनाना है वैसे बना सकते हो, कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हो तो डबल लेयर दे दीजिएगा।
तो इस केक को रखे ना मुझे पूरे सात मिनट हुए हैं और सिर्फ सात मिनट में ही ये केक बिल्कुल अच्छे से पककर तैयार हो गया है। ऊपर से ड्राई है और जब मैं इसको टूथपिक से चेक कर रही हूँ तो ये भी बिल्कुल क्लियर है। तो मैंने तो इस तरह से पाँच सात मिनट में घर पर ही केक बना लिया, मेरे पास biscuits रखे हुए थे। अगर आपको इस तरह से केक नहीं बनाना है तो आप मार्केट का केक भी यूज़ कर सकते हो इस रेसिपी के लिए। तो बस इस केक को मैं एक साइड पर रख दूँगी ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए। इसके बाद अब इतनी देर में हम इसके लिए आइसिंग बनाएंगे, जिसके लिए क्योंकि मैं chocolate truffle planter बना रही हूँ तो इसके लिए मुझे चाहिए थोड़ा सा chocolate ganache. तो इसके लिए ना मैंने यहाँ पर ये सौ ग्राम Dark Compound Chocolate ली है। इस Chocolate में अब हम डाल देंगे fifty gram cream, Amul fresh cream जो ब्लू वाले पैक में आती है वही यूज़ किया मैंने। इन दोनों चीज़ों को हमें मेल्ट करना है। इसके लिए चाहो तो आप माइक्रोवेव यूज़ कर सकते हो, थर्टी थर्टी सेकेंड्स के इंटरवल पर आप इसे माइक्रोवेव करो, या फिर अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है तो आप इसमें डबल बॉयलर मेथड यूज़ कर सकते हो, जिसके लिए आपको एक सॉस पैन में थोड़े से पानी को गर्म करना है। जब पानी इस तरह से हल्का गर्म होना शुरू हो जाए तब फ्लेम को लो रखेंगे और इसके ऊपर रख देंगे अपना ये Chocolate वाला बोल। और अब इसे लो फ्लेम के ऊपर लगातार इस तरह से चलाते रहेंगे। नीचे पानी से जो हीट आती जाएगी उस वजह से Chocolate मेल्ट हो जाएगी। तो बस थोड़ी देर में आप देख रहे हो कि Chocolate अच्छे से मेल्ट हो गई है और इसी के साथ हमारा ये लशियस सा chocolate ganache तैयार हो गया है। अच्छा, इस ganache को ना अब हम थोड़ी देर के लिए पहले पाँच सात मिनट के लिए किचन काउंटर पर रखा रहने देंगे। इसके बाद अब इसे ऊपर से कवर करके इसको फ्रिज में रख देंगे पंद्रह बीस मिनट के लिए। ये थोड़ा सा सेट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा सेट करने की ज़रूरत नहीं है इस रेसिपी के लिए इसे। तो चलिए इसके बाद अब हम फाइनली अपना Planter यानी कि गमला बनाएंगे, जिसके लिए ना मैंने यहाँ पर ये इस तरह के डिस्पोजेबल ग्लासेस लिए हैं। ये डिफरेंट डिफरेंट साइजेस में मिल जाएंगे आपको। मैंने इस तरह का थोड़ा सा मीडियम वाले साइज़ का ग्लास यूज़ किया है। आप छोटे साइज़ का ग्लास हो तो वो भी यूज़ कर सकते हो। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि ये जो इसके ऊपर का ये जो टॉप रिम वाला पार्ट है ना, यानी कि थोड़ा सा मोटा वाला पार्ट, इसको हमें हटा देना है। इसको इसलिए हटा रहे हैं ताकि बाद में जब हम कप को डीमोल्ड करें ना तो वो बहुत ही आसानी से डीमोल्ड हो जाए। तो बस इस तरह से मैंने ये दो ग्लासेस को तैयार कर लिया है। इसके बाद ना अब हम प्लांटर्स को बनाने के लिए हमें थोड़ी सी Chocolate को मेल्ट करना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये सौ ग्राम Dark Compound Chocolate ली है। आप चाहो तो इसकी जगह डेयरी Milk ले सकते हो, और इनफैक्ट ganache बनाने के लिए भी अगर आपको कंपाउंड Chocolate नहीं लेनी है तो आप डेयरी Milk से ganache बना सकते हो। तो Chocolate को हमें मेल्ट करना है, चाहो तो आप माइक्रोवेव कर लो। मैं पहले की तरह डबल बॉयलर पर ही इसे मेल्ट कर रही हूँ। तो उसी तरह से सॉस पैन में पानी को गर्म करने के बाद इसके ऊपर ये बोल रख दिया है। थोड़ी देर इसे चलाते रहेंगे तो आप देख रहे हो कि ये Chocolate मेल्ट हो गई है। तो Chocolate को मैंने पूरे अच्छे से मेल्ट कर लिया है। अब हम इसे अपने Planter यानी कि ये गमला बनाएंगे। तो इसके लिए करना क्या है कि सबसे पहले इस मेल्टेड Chocolate में से थोड़ी सी Chocolate हम अपने एक ग्लास में डालेंगे और इस ग्लास को ना आप इस तरह से रोटेट करते जाएंगे ताकि Chocolate जो है ये पूरे ग्लास में अच्छे से फैल जाए और इसकी एक लेयर जैसी बन जाए इसके अंदर। तो बस इसको हल्का हल्का सा रोटेट करते जाइए इस तरह से। और इसके बाद हल्की सी अगर ज़्यादा एक्स्ट्रा Chocolate होगी तो उसको इस तरह से नीचे बोल में निकाल देंगे।
तो बस इस तरह से हमारा ये ग्लास तैयार हो गया है। और इस ग्लास को ना अब हम साथ के साथ फ्रिज में रख देंगे। किचन काउंटर पर मत रखिएगा क्योंकि हल्की सी गर्मी शुरू हो गई है तो ऊपर की ये जो Chocolate है ना ये पड़े पड़े नीचे की तरफ शिफ्ट होना शुरू हो जाती है। बस साथ के साथ इसे फ्रिज में रख दीजिए और इसी तरह से दूसरे ग्लास को तैयार कर लेंगे। और इस तरह से इन्हें कोट करने के बाद ना इनको फ्रिज में दस मिनट तक रखे रहने देंगे। तो इस ग्लास को दस मिनट तक रखने के बाद अब ये जो कोटिंग हमने की थी ये अब अच्छे से सेट हो गई है। अब इसके बाद ना हम इसमें एक बार फिर से इसी कोटिंग को रिपीट करेंगे ताकि एक डबल कोट हो जाए और जब हम बाद में इसे डीमोल्ड करेंगे ना तो ये हमारा ग्लास यानी कि Planter जो है ये टूटे नहीं। तो इसके लिए ये जो बची हुई Chocolate है इसको वापस से इस ग्लास में डालेंगे और फिर से एक बार कोट कर लेंगे इसके साथ। अच्छा, ध्यान रखिएगा कि अब की बार ये जो Chocolate यूज़ कर रहे हो ना ये मेल्टेड होनी चाहिए बट रूम टेम्परेचर पर हो, गर्म नहीं होगी। अगर गर्म Chocolate रहेगी तो ये नीचे की जो लेयर है उसे मेल्ट कर देगी। तो बस इसी तरह से दोनों ग्लासेस में डबल कोटिंग करने के बाद हम इसे एक बार फिर से फ्रिज में रख देंगे पंद्रह मिनट के लिए ताकि अब जो Chocolate है ये पूरे अच्छे से सेट हो जाए। इसके बाद अब हम चलेंगे अपने केक की तरफ। तो ये केक अब बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। इसको डीमोल्ड करने के लिए बस मैंने इसको हाथ में उल्टा किया तो ये बड़ी आसानी से बाहर आ गया है। एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है हमारा ये केक। अच्छा, इस केक में से ना अब हम छोटे छोटे केक की स्लाइसेस निकाल लेंगे क्योंकि हमें इसे Planter में डालना है। तो इसके लिए मैंने बिल्कुल उसी साइज़ का एक और डिस्पोजेबल ग्लास लिया और इसको इस तरह से रख के ना बस चाकू से इसको कट करेंगे तो हमारी ये ग्लास के साइज़ की छोटी छोटी स्लाइसेस आ जाएंगी। अच्छा, कुछ स्लाइसेस को हमें बेस में डालना है तो हम बेस साइज़ की काटेंगे और ऊपर का ग्लास थोड़ा सा ब्रॉड रहता है तो ऊपर मैं थोड़ी सी बड़ी स्लाइसेस निकाल रही हूँ। तो उसके लिए मैंने एक छोटे से साइज़ का ग्लास लिया है। तो बस इस तरह से छोटी छोटी सी स्लाइसेस हम इस केक में से निकाल लेंगे। अच्छा, ये जो बाकी का बचा हुआ केक है इसे भी फेंकना नहीं है, इसको आप इस तरह से ना हाथों से क्रम्बल कर लीजिए। तो बस केक तैयार हो गया है। इसके बाद ये जो ganache हमने सेट होने के लिए रखा था ये भी थोड़ा सा सेट हो गया, हल्का सा सेमी सेट है ये, मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। तो इस ganache को मैं बस एक मिनट के लिए विप कर रही हूँ तो हमारा ये ganache भी तैयार हो गया है। इसके बाद अब ये जो ग्लासेस हमने सेट होने के लिए रखे थे पंद्रह मिनट के बाद अब ये Chocolate अच्छे से सेट हो गई है। तो इन ग्लासेस को अब हमें इन्हें पेपर कप से निकाल लेना है। तो इसके लिए क्या करेंगे कि इस तरह से ना हल्का सा एक साइड से इस पेपर कप को यानी कि इस ग्लास को इस तरह से फाड़ना शुरू करेंगे। बिल्कुल आराम से, कोई प्रेशर नहीं लगाना है, कोई जल्दी नहीं करनी है। आप देख रहे हो कि मैं इसके ऊपर एक्स्ट्रा प्रेशर नहीं लगा रही हूँ, बस हल्का हल्का से इसको आगे की तरफ हम फाड़ते जा रहे हैं इस तरह से। अच्छा, पूरा ग्लास निकालने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का हल्का सा आप देखोगे कि जैसे जैसे आप इसको थोड़ा सा लूज़ कर लोगे ना उसके बाद आपका ये कप बहुत आसानी से बाहर आ जाएगा। तो आप देख रहे हो कि कप लूज़ हो गया है और बस ये बाहर आ गया है। तो आप देख रहे हो कि कितना यमी लग रहा है हमारा ये इस तरह का ये गमला, ये Planter बन गया है हमारा। बिल्कुल लग रहा है ना जैसे हम मार्केट से जो गमले लाते हैं बिल्कुल वैसा सा। अभी रुकिए, हम इसे बिल्कुल मार्केट वाले गमलों की लुक और भी देंगे। तो इसी तरह से पहले हम दूसरे वाले Planter को भी निकाल लेते हैं। तो बस हल्का सा एक साइड से शुरू करिएगा, बिल्कुल बिना प्रेशर लगाते हुए बस हल्का हल्का से इसको आगे की तरफ जाते जाइए, फाड़ते जाइए। थोड़ा थोड़ा सा करोगे तो ये ग्लास अपने आप ही लूज़ हो जाएगा। तो बस हमारे ये गमले तो तैयार हो गए हैं। अब चाहो तो इन्हें आप इसी तरह से यूज़ कर सकते हो या फिर क्या करो कि हल्का सा कोको पाउडर लेकर ना इसको इस तरह से ब्रश से लगा दो इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा। तो इस तरह से ना बिल्कुल बाहर पड़े हुए गमले के ऊपर थोड़ी थोड़ी जैसे मिट्टी सी नहीं लग जाती, बिल्कुल वैसी सी लुक आएगी।
तो जैसे चाहो आप वैसे बना सकते हो इसे। तो चलिए इसके बाद अब हम अपने इस Planter केक को असेंबल करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपना एक Planter यानी कि ये गमला लेंगे और इसमें हमें डालना है केक। तो ये जो केक छोटे वाले पोर्शंस हमने निकाले थे ना उस केक में से, तो वो डाल देंगे हम बेस लेयर में और इसको हल्का सा मॉइस्ट करेंगे। मैं शुगर सिरप से मॉइस्ट कर रही हूँ, आप नॉर्मल पानी से भी मॉइस्ट कर सकते हो वैसे केक को। इसके ऊपर अब हम डाल देंगे थोड़ा सा अपना ये Chocolate ganache. तो आप देख रहे हो कि ganache जो है वो हल्का सा सेमी सेट सा है, बहुत ज़्यादा लिक्विड ही नहीं है, बहुत ज़्यादा सेट भी नहीं है। और इसके ऊपर फिर से हम लेयर देंगे अपनी ये केक की और इसे भी मॉइस्ट कर लेंगे। फिर से इसके ऊपर थोड़ा सा ganache लगाएंगे। तो इस तरह से ना ऊपर तक हमें इसमें केक और ganache की लेयर्स देनी है। इसके बाद अब ऊपर से थोड़ी सी मिट्टी की लुक देंगे हम, जिसके लिए अब जो क्रम्बल किया था ना हमने केक बचा हुआ हाथों से तोड़ के रखा था, उसको इसके ऊपर डाल देना है कुछ इस तरह से। तो बिल्कुल ऊपर से ऐसे लगेगा जैसे कि बिल्कुल मिट्टी रखी होती है गमले में। तो कोई भी आपका केक भी वेस्ट नहीं होगा और आपका गमला भी तैयार हो जाएगा। तो मिट्टी डालने के बाद अब बारी आती है इसमें फूल पौधे लगाने की, जिसके लिए मैंने यहाँ पर ये पुदीने की एक डंडी यूज़ की है और साथ में एक फ्लावर लिया मैंने, यही लगा रही हूँ मैं इसमें। आजकल स्प्रिंग सीज़न है तो बहुत ही अच्छे अच्छे से फ्लावर्स खिले हुए हैं सबके घरों में, तो मैंने ये फ्लावर ओरिजिनल ही यूज़ किया है। आप Cream से भी चाहो तो फ्लावर बना सकते हो। तो बस इसी के साथ तैयार हो गया हमारा ये Planter केक। आप देख रहे हो कि कितना यमी लग रहा है ये, क्यूट सा और बहुत ही ज़्यादा कलरफुल सा। तो इसी तरह से दूसरे Planter को भी तैयार कर लेंगे। अच्छा, इस तरह से Chocolate truffle यानी कि chocolate ganache के साथ आइसिंग करने की बजाय आप Cream से भी आइसिंग कर सकते हो। डिफरेंट डिफरेंट आइसिंग मैंने ऑलरेडी शेयर की है अपने चैनल पर, कोई भी आइसिंग यूज़ कर सकते हो आप इसमें। और इन गमलों को इस तरह से फिल करने के बाद आप इनको अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है ना तो पंद्रह मिनट के लिए एक बार फ्रिज में रख दीजिएगा और फिर इसे सर्व करो। ये बहुत ही ज़्यादा यमी तो बनते ही हैं और देखने में भी बहुत क्यूट लगते हैं। तो एक बार मैं कट करके दिखाती हूँ आपको। हल्का सा चाकू को मैंने गर्म किया है, फिर इसके साथ हम इसे कट कर रहे हैं। इस Planter के अंदर ना केक की लेयर्स रहेंगी और साथ में लावा की तरह ऊज़ आउट होता हुआ ये chocolate ganache बहुत ही ज़्यादा यमी बनेगा ये। तो आप भी ट्राई करिए और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।